हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको चंदिका माता के दर्शन कराएंगे। आज हम जा रहे हैं चंदिका माता के मंदिर, तो हम सबको माता के दर्शन कराएंगे। आप सब लोग हमारी वीडियो पर यूं ही बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, ये मंदिर बहुत ही ज़्यादा सच्चा मंदिर है। यहाँ पर भक्तों की झोलियाँ भरती हैं, मन की मुरादें पूरी होती हैं। भक्त बहुत दूर दूर से यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते हैं, माता के मंदिर में आते हैं। इस मंदिर की क्या विशेषता है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं इस मंदिर में, हम आपको पूरा बताएंगे। आप लोग वीडियो पर बस बने रहिएगा, वीडियो को देखते रहिए, हम आपको सब कुछ बताएंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए कितना हरा भरा मौसम है, कितनी हरियाली लग रही है। हम जा रहे हैं चंद्रिका देवी माता के दर्शन करने। तो ये देखिए हम आ गए हैं। तो ये मंदिर चंद्रिका देवी जो मंदिर है ये बक्सी तालाब के कठवारा कस्बे में स्थित है। तो हम लोग वहीं पर आए हुए हैं दर्शन करने। ये माता जी का सच्चा मंदिर है, बहुत ही शक्तिशाली मंदिर है फ्रेंड्स। यहाँ पर भक्त बहुत दूर दूर से आते हैं। हर अमावस्या पर यहाँ बहुत जोरदार मेला लगता है, बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। तो देखिए दुकानें लगी हुई हैं। तो अभी अमावस्या नहीं है, ना ही तो नवरात्र चल रहे हैं। नवरात्र में भी यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। तो सावन का महीना चल रहा है, इसलिए लोग यहाँ आ रहे हैं दर्शन के लिए। तो दुकानें खुली हुई हैं। वैसे अगर सावन का महीना ना होता तो इतनी ज़्यादा यहाँ भीड़ भाड़ नहीं रहती। तो सावन के महीने की वजह से यहाँ पर भीड़ भाड़ है। वैसे यहाँ नवरात्रि और अमावस्या पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। श्रद्धालु बहुत ज़्यादा तादाद में यहाँ पर आते हैं। तो सावन की वजह से आज हम भी यहाँ पर दर्शन करने के लिए आए हैं। तो देखिए ये सब गाड़ी के स्टैंड वाले हैं जो हमें बुला रहे हैं गाड़ी खड़ी करने के लिए। तो हम लोग पीछे से माता जी के मंदिर में जाएंगे। तो हम लोग पीछे से जा रहे हैं ताकि हमारी गाड़ी सेफ्टी से खड़ी हो सके। तो आप देखिए ये मंदिर के पीछे का रोड है जो बिल्कुल सन्नाटा है इस रोड पे। तो ये हम मंदिर के पीछे आ चुके हैं। तो ये हमने गाड़ी अपनी खड़ी कर दी है अच्छे से, सेफ्टी यहाँ पर गाड़ी सेफ रहेगी। तो यहीं पे हमने अपनी गाड़ी खड़ी कर दी है और यहाँ से हम जाएंगे मंदिर में दर्शन करेंगे। तो देखिए आयुष्मान हमारे झूला झूलने की जिद कर रहे हैं, लेकिन झूले अभी सारे बंद हैं।
तो गाड़ी हमारी खड़ी हो चुकी है और अब हम पीछे की तरफ आ गए हैं, लेकिन हमें सामने से दर्शन करने हैं तो हम मेन गेट पे जाएंगे। तो ये देखिए पीछे का गेट है जो कि बंद है। तो पंडित जी से मैंने पूछा है तो उन्होंने बताया है कि मंदिर दो बजे खुलेगा। तो अभी बज रहे हैं डेढ़, तो आधा घंटा है मंदिर खुलने में। तो हम लोग थोड़ा सा तब तक टहलेंगे, प्रसाद लेंगे और उसके बाद दो बज जाएगा तभी हम माता जी के दर्शन करेंगे। तो अभी हम चलेंगे सामने की तरफ। सामने की तरफ हम जा रहे हैं जहाँ पे खूब सारी दुकानें लगी हैं, खिलौने की दुकानें हैं। माता जी को जो प्रसाद चढ़ता है वो सारी दुकानें हैं, फूल वूल की दुकानें हमको सब आगे की तरफ मिलेंगी। तो ये हम आगे की तरफ आ चुके हैं। तो देखिए आगे की तरफ कितना अच्छा लग रहा है, कितनी रौनक है, दुकानें कितनी सजी हुई हैं। और माता जी के चढ़ावे का सारा सामान यहाँ पे मिलता है, पूजा की सारी सामग्री यहाँ पे मिलती हैं, बच्चों के लिए खिलौने और जो भी सामान होता है, मेला जिस तरह लगता है उस तरह से यहाँ मेला सजा हुआ है। बस थोड़ा सा भीड़ कम है अभी, क्योंकि अभी दो भी नहीं बजे हैं। यहाँ जो लोग ज़्यादा आते जाते हैं उनको पता है कि मंदिर कितने बजे खुलता है, तो हमें नहीं मालूम था कि मंदिर दो बजे खुलता है, तो हम थोड़ा सा जल्दी आ गए हैं। देखिए माता जी की कितनी प्यारी प्यारी सी चुनरी सब लगी हुई हैं। जो लोग यहाँ पे चुनरी चढ़ाते हैं तो यहीं से ख़रीद लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी लग रही हैं चुनरियाँ। और ये देखिए प्रसाद यहाँ पर बन रहा है। ये मशहूर मिठाई है चम्मा चंद्रिका देवी की। तो ये मिठाई खाने में बहुत अच्छी लगती है और ये पेड़े बन रहे हैं। तो हम लोग जब भी आते हैं तो यहाँ से मिठाई ज़रूर ले जाते हैं। इनके हाथों में बड़ा स्वाद है, ये मिठाई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए जल्दी जल्दी से ये लोग मिठाई बना रहे हैं। तो ये मिठाई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। अब हम चलते हैं सुधनवा कुंड के दर्शन करते हैं। हम आप सब लोगों को सुधनवा कुंड के दर्शन कराएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ की मान्यता ऐसी है कि महाभारत काल में पांच पांडु पुत्र द्रौपदी के साथ अपने वनवास के समय इसी तीर्थ पर आए थे। महाराजा युधिष्ठिर ने अश्वमेध यज्ञ कराया था, जिसका घोड़ा चंद्रिका देवी धाम के निकट राज्य के तत्कालीन राजा हंसध्वज द्वारा रोके जाने पर युधिष्ठिर की सेना से उन्हें युद्ध करना पड़ा था, जिसमें उनका पुत्र सुरथ शामिल हुआ था। लेकिन सुधन्वा चंद्रिका देवी धाम में माता जी की पूजा आराधना में लीन था और युद्ध में अनुपस्थित होने के कारण खौलते हुए तेल के कढ़ाई में उसको डाल दिया गया था। लेकिन माता जी की कृपा से सुधनवा को कोई आँच नहीं आई थी, उसी के नाम से ये सुधनवा कुंड कहलाता है। आज भी लोग इस कुंड को सुधनवा के नाम से ही जानते हैं फ्रेंड्स। कहते हैं कि सुधनवा माता जी का बहुत बड़ा भक्त था, तो लोग यहाँ पर आते हैं, स्नान भी करते हैं, लेकिन इस टाइम आपको ज़्यादा भीड़ नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा तादाद में लोग आते हैं। छोटे बच्चों के मुंडन भी यहीं पर होते हैं। लोग यहाँ पर मुंडन कराने आते हैं तो बच्चों को नहलाते हैं, खुद भी नहाते हैं। तो हम लोग भी आए हैं तो यहीं पर हमने पैर धुले हैं, हाथ पैर धुल के पानी की छींटे भी हमने मार ली हैं अपने ऊपर। तो इसी विधि से हम लोग आते हैं। हम लोग तो स्नान नहीं करते क्योंकि हमें थोड़ा सा दूर पड़ता है, तो हम लोग कपड़े उपड़े नहीं ले जा पाते हैं। लेकिन कभी-कभी होता है जो जेंट्स लोग होते हैं वो ज़्यादातर इसमें नहाया करते हैं। और ऐसी भी मान्यता है कि इसमें सात कुएं भी हैं इसी कुंड के अंदर। तो देखिए कुंड के बीचों बीच में भगवान भोलेनाथ की भी कितनी बड़ी मूर्ति स्थापित है। यहाँ पर लोग आते हैं, पूजा पाठ भी करते हैं, जल चढ़ाते हैं लोग बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर लोग सेल्फी ही खिंचाते हैं। फ़ोटो का जिनको शौक़ होता है वो फ़ोटो खिंचवाने के लिए भोलेनाथ के चरणों में जाते हैं और वहीं पे खड़े होके सेल्फी लेते हैं। फ्रेंड्स, घूमते घूमते हमको आधा घंटा हो गया है और माता जी का मंदिर भी खुल चुका है। तो अब हम माता जी के लिए फूल लेंगे। तो भोले बाबा भी हैं मंदिर के अंदर, तो हम भोले बाबा के लिए भी सामान लेंगे। माता जी का सुहाग का सामान भी हमने ले लिया है क्योंकि सावन का महीना है, तो हमने हरी हरी चूड़ियाँ भी माता जी को चढ़ाने के लिए ले ली हैं, बिंदी ले ली है, कमल के फूल, गुड़हल के फूल, ये सब हमको यहीं पर मिल गए हैं, तो हमने ले लिया है। भैया के लिए भी अपने प्रसाद मैंने लिया है, हस्बैंड ने भी अपने लिए प्रसाद लिया है, तो हम सब लोगों ने अपने अपने लिए प्रसाद ले लिया है। और अब हम माता जी के मंदिर जाएंगे। तो देखिए भोलेनाथ के लिए यहाँ पर हमें भांग, धतूरा, जो भी भगवान भोलेनाथ को पसंद है, जो भी उनको प्रिय है, उनको चढ़ावा का भी सामान भी हमको यहीं पर मिल गया है और माता रानी का चढ़ावे का सामान भी हमको मिल गया है। बेलपत्री भी हमें मिल गई है। तो अब हम प्रसाद लेंगे और सीधा माता जी के दरबार में चलते हैं। ये देखिए माता जी की सीढ़ियाँ हम लोग चढ़ रहे हैं। मंदिर खुल चुका है। देखिए भक्तों की भीड़ भी इकट्ठी हो चुकी है और माता जी का मंदिर खुल चुका है, तो प्रसाद भी चढ़ने लगा है। अब हम लोग जा रहे हैं माता जी के दर्शन करने। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर, सब घंटे घंटे बंधे हुए हैं और चारों तरफ से रेलिंग लगी हुई है। लेडीज़ की अलग है लाइन, जेंट्स की अलग है। तो यहाँ पर बहुत अच्छी सुविधा है। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन अभी चार पाँच साल पहले से ही ये सारी बाउंड्री वगैरह बन गई हैं, ये पाइपें लग गई हैं, जिससे कि किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है। यहाँ पर लेडीज़ जेंट्स अलग-अलग लाइन में रहते हैं।
और एक एक करके माता जी के दरबार में जाकर प्रसाद चढ़ाते हैं। तो अभी हम आपको माता जी के पूरे दर्शन कराएंगे। तो ये हम लोग चल रहे हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा साउंड वगैरह बज रहे हैं, घंटे घड़ियाल की बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी, तो हमने आवाज़ को बंद कर दिया है ताकि आपको बाहर की आवाज़ ना सुनाई दे ज़्यादा, क्योंकि म्यूज़िक भी बज रही थी तो हमारे चैनल पर किसी तरह का कोई प्रभाव ना पड़े, तो इसलिए हमने म्यूज़िक भी बंद कर दी है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा म्यूज़िक बज रही है, माता जी के भजन कीर्तन बज रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप लोगों को हम नहीं सुना पा रहे हैं। ये हम लाइन में लगे हुए हैं, हमारा भी नंबर आने वाला है, माता जी के दर्शन हम भी करने वाले हैं। तो देखिए हमारी लाइन बढ़ रही है, लेकिन लोग आगे सेल्फी भी खिंचवा रहे हैं, फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो लाइन थोड़ा सा धीरे धीरे से चल रही है, रुक रुक के लोग अपनी फ़ोटो खींच रहे हैं। और अब हम बिल्कुल माता जी के पास पहुंचने वाले हैं। तो देखिए भीड़ है, लेकिन लोगों में उत्साह भी है माता जी के दर्शन की। तो ये भीड़ बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, उस हिसाब से लोग यहाँ पर दो चार मिनट रुक भी रहे हैं, माता जी के दर्शन भी कर रहे हैं। तो देखिए आप लोग भी दर्शन करिए माता जी के, हम आपको माता जी के दर्शन करवा रहे हैं। ये माता जी के पिंडी रूप दर्शन है। तो फ्रेंड्स हम आपको घर बैठे दर्शन करवा रहे हैं, आप लोग दर्शन करिए। तो ये देखिए ज़्यादा देर यहाँ पर नहीं रुकने दे रहे हैं क्योंकि भीड़ है, फिर भी हमारी कोशिश जारी है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को माता जी के दर्शन हो गए होंगे। तो चलिए अब हम आपको भोले बाबा के दर्शन भी करवा देते हैं। तो देखिए ये मंदिर के साइड में भोले बाबा भी हैं, जहाँ पर भोले बाबा को भी लोग प्रसाद चढ़ा रहे हैं। तो भोले बाबा का तो दिन ही चल रहा है, सावन का महीना चल रहा है, तो लोग यहाँ पर माता जी के दर्शन के साथ साथ भोले बाबा के भी दर्शन कर रहे हैं। तो ये देखिए सब चुनरी बंधी हुई है, यहाँ पर लोग आते हैं, अपने मन की मुरादें मानते हैं भोले बाबा से, माता जी से, और यहाँ पर चुनरी बांधते हैं। तो देखिए कितनी ढेर सारी चुनरी बंधी हुई हैं। और ये भोले बाबा का छोटा सा मंदिर है जहाँ पर हम जा रहे हैं पूजा करने। तो आप लोग भोले बाबा के भी दर्शन कर लीजिए। मंदिर ये छोटा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी भीड़ है, लेकिन लग रहा है बहुत ज़्यादा भीड़ है, लेकिन इतनी भीड़ नहीं है। एक एक लोग आ रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं और निकलते जा रहे हैं। तो देखिए हम भी आ गए हैं और भोले बाबा की पूजा कर रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। माता जी के दर्शन भी बहुत अच्छे से हो गए हैं और भोले बाबा के दर्शन भी हमें बहुत अच्छे से हो रहे हैं।
तो हमारी पूजा हो रही है अभी। हमारे आयुष्मान की पूजा सही से नहीं हो पाई है, इनके पापा की पूजा भी नहीं हुई है, तो अब ये दोनों लोग आएंगे और पूजा करेंगे। तो देखिए कितना सन्नाटा है मंदिर में, बहुत आराम से हमारी पूजा हुई है। काफ़ी देर बैठ के आयुष्मान ने और इनके पापा ने काफ़ी देर तक पूजा की है। भोले बाबा को बहुत अच्छे से मना लिया है। और अब थोड़े देर के बाद यहाँ पर फिर से भीड़ होने लगी है। देखिए तो एक एक करके लोग आते हैं, निकलते जाते हैं, आते जाते हैं। तो इसी तरह से यह क्रम चल रहा है फ्रेंड्स। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर। तो हम सब ने भी पूजा कर ली है और पूजा करके अब हम लोग बाहर की तरफ आएंगे तो आपको हम बाहर का भी पूरा दृश्य दिखाएंगे कि बाहर क्या है, कैसे क्या हो रहा है बाहर। ये देखिए लोग यहाँ पर सीनरी लगा रहे हैं। सन्नाटा है मंदिर में, तो मंदिर की साज सज्जा भी हो रही है क्योंकि अमावस्या पे यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, यहाँ पर मेला लगता है। तो ये लोग तैयारी में भी लगे हुए हैं। तो ये हम पीछे की तरफ आ चुके हैं। तो ये देखिए अभी मैंने आपको दिखाया था तो ये गेट बंद था पीछे वाला, और अब गेट खुल चुका है, आगे का भी खुल गया है और पीछे का भी खुल गया है। तो ये पूरा माता जी का ही मंदिर है जो कि पीछे की तरफ अभी भैरव बाबा के हम दर्शन करेंगे, तो हम भैरव बाबा के भी दर्शन कराएंगे आपको। इनको पछुआ बाबा भी कहा जाता है और भैरव बाबा भी कहते हैं। तो भैरव बाबा के दर्शन पीछे होते हैं, काली माता के दर्शन भी पीछे ही होते हैं। तो देखिए पीछे की तरफ भी थोड़ी सी भीड़ इकट्ठी है। तो यहाँ पर काली माता के दर्शन हो रहे हैं, जहाँ पर लाल चुनरी बंधी हुई है। तो यहाँ पर ये काली माता का मंदिर है, यहाँ पर लोग काली माता की पूजा करते हैं और प्रसाद चढ़ाते हैं, चुनरी बांधते हैं, सुहाग का सामान भी यहाँ भी चढ़ाया जाता है। और आगे मंदिर में भी सुहाग का सामान चढ़ता है, पीछे काली माता को भी सुहाग का सामान चढ़ाया जाता है। जो महिलाएं होती हैं वो अपना सुहाग का सामान काली माता को भी चढ़ाती हैं और माता जी को आगे की तरफ चंदिका माता को भी चढ़ाती हैं। तो ये हमने चंदिका माता की भी पूजा कर ली है, काली माता की भी पूजा कर ली है। और अब हम भैरव बाबा के पास जाएंगे, भैरव बाबा की भी पूजा आराधना करेंगे। तो चलिए भैरव बाबा के हम दर्शन कर लेते हैं और फिर हम उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए भैरव बाबा के मंदिर में भी प्रसाद चढ़ रहा है। तो आप लोग भी भैरव बाबा के दर्शन करिए। इनको पछुआ बाबा भी कहते हैं, लेकिन भैरव बाबा के नाम से इनको ज़्यादा जाना जाता है। तो ये भैरव बाबा हैं, आप लोग बिल्कुल अच्छे से दर्शन करिए। देखिए बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, बहुत ही आराम से दर्शन हो रहे हैं यहाँ पर। तो आप सब लोग दर्शन करिए। हमने दर्शन कर लिए हैं और अब हम आए हैं हवन कुंड पे, जहाँ पर हवन होता है। तो यहाँ पर पाँच सात आहुति हम डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर हवन भी करवाते हैं लोग। जब मेला लगा रहता है तो बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, इतना आसान नहीं रहता है कि हवन हम कर पाएँ, लेकिन आज सन्नाटा है, भीड़ नहीं है तो हम अच्छे से हवन आहुति भी डालेंगे। तो देखिए पंडित जी मंत्र पढ़ेंगे और मंत्र मंत्रों के द्वारा आहुति करवाएंगे। पाँच सात आहुति डलवाते हैं। तो ये हम लोगों ने आहुति डाल दी है और पंडित जी से अभी हम कलावा भी बंधवाएंगे। तो पंडित जी सारा विधि विधान से करवाते हैं, हवन भी विधान से करवाते हैं और कलावा भी मंत्रों के द्वारा ही बांधते हैं। तो देखिए ये कलावा बांध रहे हैं। तो आज हम लोगों को यहाँ बहुत अच्छे दर्शन हुए हैं। माता रानी के दर्शन भी हमें अच्छे से हो गए हैं और भोले बाबा के भी दर्शन हमने अच्छे से कर लिए हैं। बिल्कुल भी थकान महसूस नहीं हो रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये मंदिर सीतापुर रोड के बक्सी तालाब के कठवारा गांव में स्थित है। फ्रेंड्स आप लोग इस मंदिर में ज़रूर आइए, एक बार यहाँ पर दर्शन ज़रूर करिए। ये माता जी का बहुत ही ज़्यादा सच्चा मंदिर है। यहाँ पर जो भी मन्नतें मांगी जाती हैं माता रानी पूरी करती हैं। और हमारे दर्शन तो बहुत अच्छे हुए हैं, हमने दर्शन कर लिए हैं। अब अपने आयुष्मान को एक खिलौना हम दिला देंगे। वो खिलौना लेने की जिद कर रहे हैं तो हमने उनको एक डॉक्टर सेट दिलाया है। उसको पा करके वो बहुत ज़्यादा खुश हुए हैं। तो हमने आयुष्मान को खिलौना दिला दिया है और अब हम जाएंगे घर। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, आपने माता रानी के दर्शन किए, दर्शन करके आपको कैसा लग रहा है आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स हम आपके लिए ऐसी ही वीडियो लेकर आते रहेंगे। आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।